झारखंड में स्थित देवघर देवालय के लिए खास माना जाता है। वैद्यनाथ धाम, बाबा धाम और कई अन्य नामों से जाना जाने वाला झारखंड ज़िले का शहर देवघर पवित्र हिंदू तीर्थों में से एक है। इसे देवगढ़ भी कहा जाता है। झारखंड का वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग हिंदू धर्म का बेहद पवित्र स्थल है, जहाँ पर यह मंदिर स्थित है, उस स्थान को देवघर यानी देवताओं का घर कहते हैं। ये ज्योतिर्लिंग एक सिद्ध पीठ है। कहा जाता है कि यहाँ पर आने वाले भक्तों की सारी मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं। इस कारण इस लिंग को कामना लिंग भी कहा जाता है। आप देवघर आएँगे तो बैद्यनाथ यात्रा से ही जान जाएँगे कि भारतीय हिंदुओं के लिए आध्यात्मिकता क्या अर्थ रखते है। यहाँ तीर्थयात्रियों का तांता लगा रहता है। ये शहर हिंदुओं का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। यहाँ भगवान शिव का एक अत्यंत प्राचीन मंदिर मौजूद है। झारखंड के देवघर में लगने वाला सावन मेला दुनिया भर में प्रसिद्ध है। खास करके भोले बाबा के श्रद्धालुओं में तो इस मेले का अलग ही उत्साह देखने को मिलता है। वैद्यनाथ धाम में लगने वाला यह मेला देश के सबसे बड़े मेलों में गिना जाता है। दोस्तों, आइए जानते हैं देवघर के बारे में कुछ खास बातें। हर साल पावन के पवित्र महीने में यहाँ लाखों शिव भक्तों की भीड़ उमड़ती है, जो देश के विभिन्न हिस्सों समेत विदेशों से भी यहाँ आते हैं। इन भक्तों को कांवरिया कहा जाता है। ये शिव भक्त बिहार में सुल्तानगंज से गंगा नदी से गंगा जल लेकर 105 किलोमीटर की दूरी पैदल तय कर देवघर में भगवान शिव को जल अर्पित करते हैं। यहाँ बाबा वैद्यनाथ का एक ऐतिहासिक मंदिर है, जो भारत के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। देवघर सती के बावन शक्तिपीठों में से भी एक है। पुराणों में देवघर को हृदय पीठ और चिताभूमि भी कहा गया है, क्योंकि इसी स्थान पर माता पार्वती का हृदय गिरा था और यहीं भगवान शिव ने उनका अंतिम संस्कार किया था। द्वादश ज्योतिर्लिंगों में शुमार झारखंड के वैद्यनाथ मंदिर में सावन की शुरुआत के साथ ही हज़ारों कांवड़ यात्री देवघर पहुँचने लगे हैं। परंपराओं के मुताबिक देश भर से कांवड़ यात्री सावन के पवित्र महीने में यहाँ आकर भगवान शिव का जलाभिषेक करते हैं। लेकिन जलाभिषेक के साथ साथ और परंपरा भी है, जिसका निर्वहन मंदिर में ब्रिटिश काल से किया जा रहा है। देवघर के वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग में भगवान शिव को वर्षों से सायंकालीन श्रृंगार के वक्त एक विशेष मुकुट पहनाया जाता है। खास बात यह है कि इस मुकुट का निर्माण वे लोग करते हैं जो संगीन अपराधों के दोषी बनकर यहाँ की जेल में बंद होते हैं। आस्था और रिवाजों का यह अनोखा नज़ारा देवघर की जिला जेल में देखने को मिलता है। परंपरा के मुताबिक देवघर जेल के कैदी भगवान शिव के लिए फूलों से विशेष नाग मुकुट का निर्माण करते हैं। ब्रिटिश कालीन भारत के वक्त से ही हर रोज जेल के कैदियों की ओर से बनाया गया ये मुकुट मंदिर में श्रृंगार के लिए लाया जाता है और इसके लिए जेल से सिपाहियों को पैदल मंदिर तक मुकुट के साथ भेजा जाता है। सावन महीने की पूर्णिमा के दिन जेल से कैदी ऐसे ही दो मुकुटों का निर्माण करते हैं, जिसमें से एक दुमका के बासुकीनाथ धाम और दूसरा वैद्यनाथ मंदिर में भेजा जाता है। वहीं नाग मुकुट की परंपरा की शुरुआत 1911 से मानी जाती है। जेल के कैदी और सिपाही साल 1911 से ही मंदिर में अगाध आस्था रख रहे हैं। ब्रिटिश काल में बंगाल प्रेसिडेंसी के कमिश्नर जे डब्ल्यू टेलर के वक्त से ही नागमुकुट बनाने की शुरुआत की गई थी। उस साल कमिश्नर टेलर के बेटे की तबीयत बहुत खराब हो गई थी। जब देश भर के डॉक्टरों ने बच्चे के इलाज से इनकार कर दिया तो एक साधु ने टेलर को वैद्यनाथ मंदिर में दर्शन करने की सलाह दी।
दर्शन के बाद टेलर के बेटे की तबीयत ठीक हो गई और इस घटना ने न सिर्फ़ भारतीय, बल्कि विदेशी श्रद्धालुओं को भी यहाँ की आस्था से जोड़ दिया। दोस्तों, देवघर में कई मंदिर भी काफ़ी फ़ेमस हैं। इनके बारे में भी जान लेते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर किसी स्पेशल टॉपिक पर कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में टॉपिक का नाम कमेंट कर ज़रूर बताएँ। वैद्यनाथ मंदिर। वैद्यनाथ मंदिर में स्थापित लिंग भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। भगवान श्री वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग का मंदिर जिस स्थान पर अवस्थित है, उसे वैद्यनाथ धाम कहा जाता है। ये ज्योतिर्लिंग लंकापति रावण के ज़रिए लाया गया था। वैद्यनाथ को आत्मलिंग, महेश्वर लिंग कामना लिंग रावणेश्वर महादेव, श्री वैद्यनाथ लिंग, नर्क तत्पुरुष और बेंगुनाथ के आठ नामों से जाना जाता है। वैद्यनाथ धाम में यूँ तो सालों भर लोग ज्योतिर्लिंग के दर्शन के लिए आते हैं, लेकिन सावन और अश्विन मास में यहाँ श्रद्धालुओं की अपार भीड़ पहुँचती है। वैद्यनाथ का मुख्य मंदिर सबसे पुराना है, जिसके आसपास अनेक अन्य मंदिर भी हैं। बासुकीनाथ मंदिर। बासुकीनाथ अपने शिव मंदिर के लिए जाना जाता है। वैद्यनाथ मंदिर की यात्रा तब तक अधूरी मानी जाती है, जब तक बासुकीनाथ में दर्शन नहीं किए जाते हैं। ये मंदिर देवघर से पैंतालीस दशमलव दो शून्य किलोमीटर दूर दुमका ज़िले में स्थित है। त्रिकुट पहाड़ियाँ। देवघर से 16 किलोमीटर दूर दुमका रोड पर एक खूबसूरत पर्वत त्रिकुट स्थित है। इस पहाड़ पर बहुत सारी गुफाएँ और झरने हैं। यह स्थल मयूराक्षी नदी के स्रोत के लिए प्रसिद्ध है। बैजू मंदिर। बाबा बैद्यनाथ मंदिर परिषद के पश्चिम में देवघर के मुख्य बाज़ार में तीन और मंदिर भी हैं। इन्हें बैजू मंदिर के नाम से जाना जाता है। नंदन पहाड़। शांत और प्राकृतिक वातावरण एक खूबसूरत मंदिर की उपस्थिति के कारण और भी जीवंत हो उठता है। नंदन पहाड़ देवघर के छोर पर स्थित है। इस पर्वत की महत्ता यहाँ बने मंदिरों के झुंड के कारण है, जो कई भगवानों को समर्पित है। यहाँ बच्चों का बड़ा पार्क भी है। नौलाखा मंदिर। देवघर के बाहरी हिस्से में स्थित ये मंदिर अपने वास्तुशिल्प की खूबसूरती के लिए जाना जाता है। इस मंदिर का निर्माण बालानंद ब्रह्मचारी के एक अनुयायी ने किया था। सत्संग आश्रम। देवघर के दक्षिण पश्चिम में स्थित सत्संग आश्रम झारखंड के प्रमुख तीर्थ स्थलों में से एक है। इसकी स्थापना ठाकुर अनुकूल चंद्र द्वारा की गई थी। ये बहुत ही सौम्य और शांत वातावरण में स्थित है। सर्वधर्म मंदिर के अलावा यहाँ पर एक संग्रहालय और चिड़ियाघर भी है। तपोवन। देवघर से 10 किलोमीटर दूरी पर स्थित तपोवन अपने प्रसिद्ध शिव मंदिर के लिए जाना जाता है। गुफाओं और पहाड़ी पर बने मंदिरों के लिए जाना जाने वाला तपोवन एक रमणीय स्थान है। मान्यता है कि यहाँ ऋषि वाल्मीकि तपस्या करने आते थे। कहते हैं कि श्री बालानंद ब्रह्मचारी ने यहाँ पर तप करके दिव्यता प्राप्त की। दोस्तों, आप अभी क्या कर रहे हैं, हमें नीचे कमेंट कर ज़रूर बताएँ और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा और मज़ेदार जानकारियों के लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। इसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक कीजिए।